तो आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं आर पावर के ऊपर गिरती हुई बिजली की। एक दिन पहले न्यूज आती है कि आर पावर की कंपनी ने 485 करोड़ का डेट खत्म कर दिया। ये उसके डेट फ्री होने की जर्नी में एक और hitting nail in the coffin था, बहुत ही जबरदस्त वाला। बट यहाँ पे नेक्स्ट डे एक और न्यूज फ्लो करती है जहां पे कहा जाता है कि अनिल अंबानी की कंपनी आर पावर को तीन साल के लिए बैन कर दिया गया है सोलर पावर प्रोजेक्ट की बिडिंग के लिए। 500 मेगावाट का सोलर पावर प्रोजेक्ट था और यहां पे इस कंपनी को बैन कर दिया गया। इस कंपनी को एसईसीआई ने बैन कर दिया है अगले तीन साल के लिए फेक डॉक्यूमेंट्स देने के लिए। समझने वाली बात यह है कि जो अनिल अंबानी इतने फेजेस से गुजर चुके हैं, मैं इनको फेवर नहीं कर रहा हूं, किसी तरह की बाइंग सेलिंग एडवाइस नहीं दे रहा हूं, बट मेरा आउटलुक देना मेरा फर्ज है, क्योंकि आपके पास हो सकता है आर पावर के शेयर्स हो, मेरे पास तो हैं, आपके पास भी हो सकते हैं। मैं किसी भी तरह की बाइंग सेलिंग एडवाइस बिल्कुल नहीं कर रहा हूं, आपको समझिएगा क्या व्यू हो सकता है, मेरा व्यू क्या है, आपका व्यू क्या है, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, है ना। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन हिट कीजिए ताकि, ताकि कोई भी कंटेंट आपसे मिस ना हो। बात है आर पावर की इस बैन के ऊपर में। यहाँ पे एक बैंक गारंटी की बात की जा रही है, वहां कहा जा रहा है कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की एक फेक ईमेल आईडी डॉक्यूमेंट की गई है और वो भी फॉरेन के एक बैंक के थ्रू। मैं सोचना चाहता हूं, मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि अनिल अंबानी जो अपने आप को डेट फ्री करने में लगे हुए हैं, हो रहे हैं, जिनके पास इंडिया में प्राइवेट कंपनीज के हिसाब से लार्जेस्ट पावर प्रोजेक्ट्स उनकी किट में ही is the largest power project holder under construction and running in India. तो ये इंसान जो अभी अभी डेट से बाहर आया है, जो लाइमलाइट में है, जिसका शेयर कहां से कहां जाता हुआ दिखाई दे रहा है, वहां पे एक दिन गुड न्यूज, दूसरे दिन एक ऐसी न्यूज जहां एक ईमेल आईडी फेक डॉक्यूमेंट की जाती है। क्या आपको लगता है कि अनिल अंबानी के जो चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं, या उसकी जो थिंक टैंक है, जो टीम है, जो डॉक्यूमेंटेशन करती है टीम, लीगल टीम बेसिकली, है ना, क्या उनको नहीं मालूम होगा कि एक फेक ईमेल आईडी का यूज किया जा रहा है? कंपनी ने अपनी सफाई में, कंपनी ने बीएसई को अपनी सफाई दी है, उसमें साफ साफ कहा है the company and its subsidiary acted bonafidely and have been a victim of fraud, forgery and cheating conspiracy. ये कॉन्स्पिरेसी हो सकती है, साम दाम दंड भेद सब कुछ जायज है। कहा जाता है everything is fair in love and war and businesses too. यहाँ पे जो राइवल्स होते हैं वो कोई भी हो सकते हैं, घर के लोग भी हो सकते हैं, बाहर के लोग भी हो सकते हैं। A criminal complaint in this regard has already been lodged with the Economic Offence Wing of Delhi Police against the third party on October 16, 2024. मतलब इन्होंने पहले ही इसकी कंप्लेंट कर दी थी। 16 तारीख की न्यूज को 7 नवंबर को आपके सामने पेश किया जाता है। The company will take all appropriate legal steps to challenge the unwarranted action of SECI in the interest of its more than 40 lakh shareholders. क्योंकि 40 लाख से ज्यादा शेयर होल्डर्स हैं जो इस कंपनी में निवेश करते हैं, उनका भरोसा टूटता है अगर उसकी कंपनी फ्रॉड डिक्लेयर होती है। फ्रॉड वर्ड यूज किया गया। कल जितने भी चैनल्स थे, न्यूज चैनल्स, प्रिंट मीडिया, सब पे कहा गया Anil Ambani fraud, R power fraud. ये टाइटल्स थे, ये टैग्स थे। आपने देखा होगा, मेरे थंबनेल भी आपको दिख रहा है कि आर पावर का फ्रॉड, क्या फ्रॉड है।
क्या एक ईमेल आईडी को गलत भरना इतना बड़ा फ्रॉड है? अगर है भी, जो होना भी चाहिए, तो क्या ये कंपनी जानबूझ के ऐसा फ्रॉड करेगी? मुझे तो इस पे डाउट लगती है। आगे आने वाले टाइम में बहुत इंटरेस्टिंग होए देखना कि कंपनी इसको कैसे टेक ऑन करती है। अब बात करते हैं शेयर प्राइसेस की, तो शेयर प्राइसेस औंधे मुंह गिरे, पांच परसेंट का लोअर सर्किट लगता दिखाई दिया और कंपनी में हाहाकार सी मचती दिखाई दी। पर आपको एक छोटी सी चीज मैं आपको दिखाता हूं जो आपको देख के शायद आपके दिमाग की बत्ती गुल हो जाए, खुल जाए। आप एक चीज को ध्यान से देखिएगा, कुछ चीजें हैं जो मुझे बहुत ही शानदार लगती हैं। ये अगर आप वॉल्यूम को देखना पसंद करते हैं तो ये आज की वॉल्यूम आप देख सकते हैं। Reliance Power लोअर सर्किट पे था और यहाँ पे किसी ने माल बेचा नहीं है। अगर लोअर सर्किट पे ढाई करोड़ शेयर के आसपास का लोअर सर्किट था और 40-50 लाख शेयर की डिलीवरी उठ के चली गई, उठ के गई है क्योंकि यहाँ पे बाइंग है। टोटल वॉल्यूम देखिए बाइंग की है। तो क्या इन लोगों को नहीं मालूम कि ये सब एक प्लान हो सकता है, एक टेम्परेरी फेज है? क्या ये तरीका है क्योंकि Reliance Power को बहुत बड़ा बनना है और पब्लिक इसमें बहुत ज्यादा सवार है, तो क्या पब्लिक को निकालने के लिए एक पैनिक न्यूज भी हो सकती है? जी हाँ, anything and everything is possible in the world of businesses, जिसको मैं और आप बिल्कुल नहीं समझ सकते। बट मुझे वॉल्यूम समझ में आती है कि स्टॉक में आज के लोअर सर्किट में लगातार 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 बाइंग हुई है। बाइंग के अलावा इस स्टॉक में कुछ नहीं हुआ है, इसमें कोई शेयर बेचे नहीं गए हैं। जो लोग बेचना चाह रहे थे वो लोअर सर्किट पे खड़े हुए थे और कोई लगातार शेयर्स को बाय करने में लगा हुआ था। ऐसा क्यों हुआ, आपसे मुझे इसका जवाब चाहिए। अगर चीज खराब है तो कोई एक शेयर भी क्यों खरीदेगा? लोअर सर्किट में खड़े रहे बेचने वाले, बाय करने वाला शेयर्स को बाय ही क्यों करेगा? ये 50 लाख से ज्यादा शेयर्स की डिलीवरी आज उठ के चली गई, क्यों? कौन है ये लोग? क्या आपको इस इंडस्ट्री से, इस स्टॉक से बाहर किया जा रहा है? हो सकता है, क्योंकि ये कंपनी अब डेट फ्री हो चुकी है, ये सबको मालूम है, और इनके पास में लार्जेस्ट पावर प्रोजेक्ट्स हैं, ये भी सबको मालूम है। अनिल अंबानी ग्रो कर रहे हैं, ये भी सबको मालूम है। तो क्या ये न्यूज एक पैनिक मात्र है? बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा आने वाले टाइम पे, हम इसको टाइम टू टाइम कवर करते रहेंगे। हमने चैनल पे आर पावर को लगातार कवर किया है, हर अच्छी बुरी न्यूज को कवर किया है, तो इस न्यूज को कवर ना करें ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। तो प्लीज आप बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, बेल नोटिफिकेशन को हिट करें और सीखने के लिए अहमदाबाद की क्लास 16-17 नवंबर को है। नेक्स्ट सैटरडे संडे हम आपके साथ मिलने वाले हैं, गुजरात में होंगे, बहुत मजा आएगा। जो वेल्थ क्रिएशन की जर्नी में शामिल होना चाहते हैं, जो इस बाजार को सीखना चाहते हैं, टेक्निकली फंडामेंटली स्टॉक सिलेक्शन सीखना चाहते हैं, ये माइंडसेट सीखना चाहते हैं, you are most welcome. Booking करने के लिए आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो हम वीडियोस में तो मिलते ही रहेंगे, यहाँ भी बहुत कुछ सिखा देते हैं। See you on the other side, bye bye, take care, जय हिंद।